नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं 26-27 दिसंबर को होने वाले सूर्य का जो ग्रहण है उसका आपके राशि पर मतलब मिथुन राशि पर कौन सा परिणाम होने वाला है, आपके जीवन के कौन से क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको डालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों के लिए यह जो सूर्य ग्रहण है उसका परिणाम किस प्रकार का होने वाला है उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद ज़रूर लीजिए। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि मिथुन राशि या फिर मिथुन लगन के लिए यह जो सूर्य ग्रहण है उसका परिणाम किस प्रकार से होने वाला है। सूर्य ग्रहण का जो प्रभाव है या फिर परिणाम है वो मुख्यतः 26 और 27 तारीख को दिखाई देगा, लेकिन इसके आगे के पीछे के अगर 2-3 दिन भी जोड़ लो तो भी उस समय में भी मैं अभी जो कहने जा रहा हूँ उसके संदर्भ में थोड़ा सा आपको उसके बारे में सोचना ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके लिए ये जो सूर्य ग्रहण है वह किस प्रकार का होगा। आपकी जो राशि है मतलब मिथुन राशि है या फिर आपका मिथुन लगन है <clears throat> तो आपके सप्तम भाव में धनु राशि में यह सूर्य ग्रहण होने वाला है। ऐसे देखा जाए तो धनु राशि में काफ़ी ग्रह का जमावड़ा देखा जाएगा, जैसे कि रवि, शनि, चंद्र, बुध और केतु, ये जो सभी ग्रह है वो सभी ग्रह आपके सप्तम भाव में देखे जाएंगे और उसके जो परिणाम है वो भी थोड़े से एक्सट्रीम होने की संभावना ज़्यादा लगती है। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि अगर आपकी शादी हुई है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनमें और आप में छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और ये जो बातें हैं वो दिखने में काफ़ी छोटी हो सकती है, लेकिन आगे जाके उसके जो परिणाम हैं वो काफ़ी बड़े हो सकते हैं। तो ये बात बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। मैंने जैसे कहा ना कि 26-27, लेकिन इसके अगर पहले के 2-3 दिन अगर जोड़ लो तो करीबन 22 तारीख से लेकर 28-29 तारीख तक का जो समय है, इन समय में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं इनमें और आप में छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, वो तकरार आगे बढ़ सकती है और उसका जो परिणाम है वो काफ़ी बड़ा हो सकता है और आपको समझ में भी नहीं आएगा। तो अगर ऐसी कोई बात होती है तो थोड़ा सा आप थोड़ा सा बैकफुट पे जाइए, थोड़ा सा आपकी जो राशि है वो एडजस्ट कर लेती है, तो उसके संदर्भ में थोड़ा सा ध्यान देना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और हालांकि जो बातें, जो भी कॉम्प्लिकेशंस आप दोनों में आएंगे उसकी जो वजह होगी वो वजह असल में नहीं होगी, मतलब मिसगाइड कर, मिसगाइड हो जाएगा या फिर गलतफहमियां जिसे हम बोलते हैं वो आपके सामने आ सकती है, लेकिन समय ही ऐसा चलेगा कि जिसके वजह से आप दोनों में ऐसी बातें होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा लगते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, खर्चे के मामले में, मतलब अगर आप इन दिनों में किसी विषय किसी भी अगर वो इन्वेस्टमेंट का की योजना है या फिर वस्तु पर अगर आप खर्चे करते हो तो भी आपको समझ में आ जाएगा तो आ, कि आप जो खर्चे कर रहे हो वो मतलब कई दिनों के बाद, मतलब खर्चे करने के बाद आपको पता चलेगा कि जो भी आपने खर्चे किए हैं वो सही में नहीं है। तो और मैंने जैसे कहा इसके पहले भी दैनिक जो ज्योतिष हम दैनिक ज्योतिष में भी हम कहते हैं कि आपकी जो राशि है वो खर्चे करने के मामले में सीरियस नहीं है, मतलब सीरियस नहीं होती आपकी राशि। तो यह जो दिन है इन दिनों में किसी भी प्रकार के अलग प्रकार के डिसीजन इन्वेस्टमेंट के बारे में नहीं लेना, आप लेते हो तो फंसने के पूरे के पूरे चांसेस बनते हैं। उसी प्रकार और एक बात सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, आपके जो भाई बहन होंगे उनके सेहत के बारे में भी छोटी मोटी खबर आपके कानों पर आ सकती है। अगर उनको कोई मतलब सेहत के बारे में कुछ प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन चल रही है तो उसके बारे में भी छोटी मोटी बातों के लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। ये बात बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। डॉक्यूमेंटेशन के बारे में भी अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कोई बड़ी बात करनी है, कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने हैं, तो ये जो भी मैंने कालावधि बताया जो दिनों का, उसमें किसी भी प्रकार के बड़े डिसीज़न नहीं लेना। अगर लेते हो, जैसे कि किसी को प्रॉमिसेस करना, विटनेस रहना या फिर किसी भी प्रकार के उसके बारे में निर्णय लेना, अगर लेते हो, डिसीज़न लेते हो, वो चूकने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार जो स्त्री वर्ग गर्भार है, मतलब जिनको संतान होने के चांसेस है, उनके लिए भी अगर देखा जाए तो ये जो संपूर्ण दिन है, इन संपूर्ण दिनों में थोड़ा बहुत अपने पर थोड़ा सा काबू रखना आवश्यक है। देखिए यह जो ग्रहण कालावधि होता है उसमें सेहत के बारे में सीधे सीधे कभी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस नहीं आते, लेकिन स्ट्रेस आ जाता है। मतलब कई कई दफ़ा ऐसे हो जाता है कि हम कई जो बातें हैं वो मान के चलते हैं कि इस प्रकार से होगा और हम उसमें रिस्क ले लेते हैं। लेकिन इन दिनों में किसी भी प्रकार के अगर आप रिस्क लेते हो तो आपका काम नहीं बनेगा, उल्टा आपको उसके संदर्भ में प्रेशर आ सकता है, टेंशन आ सकता है और टेंशन की वजह से आपके सेहत में प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं। तो ये जो सभी दिन हैं, जो भी मैंने अभी बातें बताई, जो भी क्षेत्र मैंने बताए, खास करके सबसे मैं फिर से ये क्या कहना चाहूँगा कि अगर आपकी शादी हुई है तो आपको बहुत ही मतलब थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान देना काफ़ी आवश्यक है, क्योंकि गलत फहमी हो सकती है। छोटी सी बात होगी, वो छोटी सी बात को लेकर आप इसके पीछे पड़ जाओगे और आगे जाके इसका बहुत बड़ी बात हो सकती है, जिसकी वजह से आप दोनों की जो रिलेशनशिप है उसमें काफ़ी ज़्यादा बड़ी तकरार वगैरह हो सकती है, कॉम्प्लिकेशंस वगैरह आ सकते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। तो अगर मैं कहूँ कि अगर आपके सामने ऐसी कोई बात आती है और उस समय क्या होता है कि उस समय हमें हम अब खुद पर नियंत्रण नहीं रख पाते, अगर ऐसी कोई बात आती है तो थोड़ा रुकना, जैसे कि 28-29 तारीख के बाद ही उसके बारे में अगर आप कोई डिसीजन लेते हो तो कुछ सही इस पर आप पहुंच सकते हो। लेकिन यह जो मैंने दिन बताया, इन दिनों में किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन, चाहे वो रिलेशनशिप के मामले में है या फिर पैसों के मामले में, नहीं लेना। अगर लेते हो तो बाद में जाके पता चलेगा, जब तक बहुत सा नुकसान हुआ रहेगा तो बाद में जाके पता चलेगा आपको कि आपने जो डिसीज़न लिया था वो कितना गलत था। लेकिन शुरुआत में अगर आपको पता है तो फिर जो भी डिसीज़न लेना है, जो मैंने दिन कहे उसके बाद लेना, तो फिर आपके जो डिसीज़न है वो सही होते हुए नजर आएंगे।
तो दोस्तों, ये था मिथुन राशि पर सूर्य ग्रहण का जो परिणाम होने वाला है उसके बारे में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।